नमस्कार, News Point में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ राजीव। तो अब lockdown के चौथे फेज की समाप्ति का समय आ गया है। 31 मई को चौथे फेज का आखिरी दिन है और अब इसी के साथ सवाल उठ रहे हैं कि क्या lockdown की मियाद बढ़ाई जाएगी? क्या 1 जून से lockdown का पांचवां फेज शुरू हो जाएगा? अगर पांचवां फेज शुरू होगा तो उसमें कितनी ढील दी जाएगी? क्या पांचवां lockdown केवल रेड जोन में ही लगाया जाएगा? तो आज इन सारे सवालों पर चर्चा के लिए हमारे साथ जुड़े हुए हैं अमलेंदु उपाध्याय जी। अमलेंदु जी, आपका स्वागत है।
जी धन्यवाद।
तो अमलेंदु जी, आज पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने घोषणा कर दी है कि उनके राज्य में धार्मिक स्थल 1 जून से खोल दिए जाएंगे, लेकिन एक समय में केवल 10 व्यक्तियों को ही जाने की अनुमति होगी। ममता ने यह भी कहा है कि 8 जून से राज्य के सभी दफ्तर जो हैं, सरकारी दफ्तर और प्राइवेट दफ्तर जो हैं, उसके कर्मचारी अपने अपने काम पर लौटेंगे सभी। इसके अलावा पश्चिम बंगाल के सभी सड़क मार्ग को भी खोल देने की घोषणा आज ममता बनर्जी ने की है। उधर गोवा के मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ने कहा है कि मौजूदा परिस्थितियों को देखते हुए lockdown की मियाद को 31 मई से बढ़ाकर 15 जून तक किया जाना चाहिए। प्रमोद सावंत ने गृहमंत्री अमित शाह को कहा है कि lockdown के दौरान मॉल, रेस्तरां और जिम खोलने की इजाजत भी देनी चाहिए और इसके साथ-साथ 50% कर्मचारियों के साथ दफ्तरों को भी खोल देना चाहिए। इधर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय को कोविड टास्क फोर्स के 2 पैनल ने lockdown पर रिपोर्ट सौंपी है अमलेंदु जी, जिसमें lockdown खोलने को लेकर सलाह दी गई है, जिसमें कहा गया है कि lockdown को हटाया जा सकता है, लेकिन स्कूल, कॉलेज, मॉल, धार्मिक स्थल, इन सबको अभी बंद रखना ही सही रहेगा। इसके अलावा जिन इलाकों में ज्यादा मरीज पाए गए हैं या मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है, वहां पर अभी भी सख्ती बढ़ाने की जरूरत है, ऐसा कहना है पैनल का। आज पीएम मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के बीच भी बैठक हुई है अमलेंदु जी, जिसमें lockdown को लेकर के विस्तार से चर्चा हुई है, ऐसा कहा जा रहा है, जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है। अमित शाह ने राज्यों के मुख्यमंत्रियों से भी उधर बात की है। तो अमलेंदु जी, कुल मिलाकर lockdown का पांचवां फेज लागू हो या ना हो, इस पर अलग-अलग मान्यताएं सामने आ रही हैं। आज की परिस्थिति को आप कहां देखते हैं और क्या lockdown को देख करके आप क्या कहते हैं कि lockdown बढ़ा देना चाहिए?
देखिए राजीव जी, असल में ये सरकार जो काम कर रही है वो किस परिपाटी पे काम कर रही है और किस ढर्रे पे काम कर रही है, ये समझना बड़ा मुश्किल है। और ये समझना भी मुश्किल है कि सरकार नाम की कोई चीज़ है भी कि नहीं है, क्योंकि सरकार अगर होती है तो सरकार के फैसले जो पारदर्शी हुआ करते हैं और जनता को मालूम होता है कि सरकार के फैसले किन नीतियों के आधार पर लिए जा रहे हैं। इस सरकार की कुछ नीतियां मालूम ही नहीं पड़ रही हैं कि फैसले लिए किस आधार पर जा रहे हैं। अब अगर मान लीजिए lockdown का पांचवा फेज लागू होता है, और जो कि लागू होगा ही, जो कि दिख रहा है, तो उसका अब क्या स्वरूप होगा? ये मतलब आज जो है उनतीस तारीख हो गई और इकतीस मई तक जो है चौथा lockdown था, यानी कि जो है कल का दिन जो है बीच में एक और है और परसों का दिन जो आखिरी दिन lockdown चार का होगा और पहली जून से lockdown पाँच जो है वो होगा। और अगर lockdown पाँच नहीं होता है तो फिर उसके खोलने की घोषणा फिर अभी कर देनी चाहिए थी कि lockdown नहीं है, क्योंकि घोषणा अभी तक नहीं हुई है, इसलिए ये स्पष्ट है कि lockdown पाँच जो वो होगा वो किस स्वरूप में होगा ये सरकार जो है वो तय करेगी। हो सकता है कि वो एक जून को lockdown लागू हो जाए और दो जून को बताए कि जो है lockdown पाँच जो है किस शक्ल का है, क्योंकि ये सरकार जो है बहुत अजीब अजीब व गरीब किस्म के फैसले लेती हुई दिखाई पड़ रही है पिछले साठ पैंसठ दिनों के अंदर जिस तरीके से फैसले लिए गए हैं। सवाल ये है कि आज जब आप पैनल बना रहे हैं और राज्यों के मुख्यमंत्रियों से बात कर रहे हैं, कैबिनेट के मंत्रियों से बात कर रहे हैं, टीम इलेवन आपकी बन रही है, ये सारी चीजें जिस समय lockdown लागू किया गया था प्रथम चरण में, उस समय क्यों नहीं की गई? प्रश्न तो ये है ना, जब इकतीस जनवरी को पहला केस भारत में सामने आ गया था उसी समय जो था वो हवाई अड्डों को बंद क्यों नहीं किया गया और वहां से निकलने वाले प्रत्येक व्यक्ति की स्क्रीनिंग क्यों नहीं की गई? सरकारी आंकड़े खुद बताते हैं, जो केंद्रीय सेक्रेटरी है मिस्टर गाबा, उनकी चिट्ठी जो राज्यों के प्रमुख सचिव को गई, अब मीडिया में वो खबर खूब उछली कि पंद्रह लाख लोग जो थे वो आए और जिनकी कोई जांच नहीं हुई, जो विदेश से आए। इसके बाद नमस्ते ट्रंप कार्यक्रम हुआ और नमस्ते ट्रंप ट्रंप जी के चरण जहां जहां पड़े वो जगह आप देखिए सब जगह बुरी तरीके से कोरोना से प्रभावित वो चाहे वो चाहे वो अहमदाबाद हो, चाहे आगरा हो और चाहे वो दिल्ली हो। तो ये असल में बड़ी आपराधिक किस्म की लापरवाही जो है वो सरकार की दिखाई पड़ती है। अब जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने lockdown की घोषणा की सिर्फ साढ़े तीन घंटा दे करके, तो जो आज आप तैयारियां कर रहे हैं कि लोगों को भेजा जाना है और आप सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा देके बता रहे हैं कि हमने इक्यानवे लाख श्रमिकों को भेज दिया है, ये सारे काम उस समय किए जा सकते थे। और अगर ये सारे काम उस समय किए जाते, पहली तो बात यह कि इस समय आपने lockdown की घोषणा की थी तो आप उस समय इकतीस इक्कीस दिन सीधा ना करके उसको आप जो थे वो एक हफ्ते का भी घोषणा कर सकते थे। अगर इस तरह की एक हफ्ते की घोषणा करके और फिर दो हफ्ते बढ़ाया जाता, फिर तीन हफ्ते बढ़ाया जाता, तो इस तरीके से फिर जो पूरे देश में अव्यवस्था फैली वो नहीं फैलती और जिस तरीके से विस्थापन और पलायन हुआ वो किसी हाल में नहीं होता, क्योंकि लोगों को उसमें थोड़ा सा भरोसा बनाना था।
जी।
लेकिन जब 21 दिन का lockdown एकदम लागू हो करके और जब लोगों के सामने रोजी रोटी का संकट उत्पन्न हो गया, खाने का संकट उत्पन्न हो गया और सरकार ने जो थे अपने हाथ खड़े कर दिए और बल्कि सरकार जो थी एक तरीके से मजाक उड़ाने लगी। आपको याद होगा कि जब मुख्यमंत्रियों के साथ प्रधानमंत्री की बैठक हुई तो मुख्यमंत्री से मतलब जो मीडिया में खबरें आई, प्रधानमंत्री ने कहा कि कुछ लोगों का मन होता है, हमने सबसे कहा था कि जो है जहाँ है वहां रहे। यानी प्रधानमंत्री तो अपनी मन की बातें करते हैं और लेकिन वो समझते हैं कि सारी दुनिया जो है वो मन से चलती है। यानी जो आदमी चौदह सौ किलोमीटर पंद्रह सौ किलोमीटर चला जा रहा है वो सिर्फ अपने मन का भरम रखने के लिए चौदह सौ किलोमीटर, पंद्रह सौ किलोमीटर पैदल चला जा रहा है, पैरों पैरों में छाले जाले करके।
जी।
तो ये सरकार जिस तरीके से काम कर रही है, देखिए हम पहला ऐसा देश है पूरी दुनिया में, सारी दुनिया में देखिए lockdown लागू किए गए, लेकिन तरीके से lockdown लागू किए गए और कहीं भी इस तरीके की घटनाएँ नहीं हुई। ना तो लोग ट्रेनों में मरे, ना इस तरीके से विस्थापन हुआ, ना लोग चौदह चौदह से पंद्रह से पंद्रह सौ किलोमीटर दूर गए, ना इस तरीके से रोज़गार जो थे वो लोगों के खत्म हुए। हमारे यहाँ तो जो था मतलब अर्थव्यवस्था पहले से गड्ढे में जा रही थी, पर पिछले छह वर्षों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अर्थव्यवस्था के साथ जिस तरीके से खिलवाड़ किए हैं और जिस तरीके से मास्टर स्ट्रोक अर्थव्यवस्था पे लगाए हैं, तो वो तो वैसे ही गड्ढे में जा रही थी। लेकिन इस lockdown की घोषणा उसको एकदम से गड्ढे में ले जाके खड़ा कर दिया। lockdown घोषणा करते समय दावा क्या किया गया था कि चूँकि इस बीमारी से लड़ने का और कोई चारा नहीं है और यही जो एक तरीका बचा है, तो इसलिए चूँकि कोरोना से लड़ाई लड़नी है तो इसलिए lockdown लागू करना आवश्यक है। यही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का दावा था। उस समय भी विपक्ष ने किसी ने जो था कोई इसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाई कि आप जो लागू कर रहे हैं क्यों लागू कर रहे हैं, किस तरीके से लागू कर रहे हैं। क्योंकि लोगों को लगा कि सरकार जो शायद ईमानदार है और उसकी लड़ाई की जो है, क्योंकि उस समय तो यही था कि भाई इससे किसी तरीके से निपटा या ना बीमारी से। उस समय भी लोगों ने ये आप सवाल नहीं उठाए कि आप जो थे वो दो महीने तक क्या कर रहे थे। जब इकतीस जनवरी को पहला आ गया था केस, जहां जहां भी केस पहुँचे थे, आप देखिए छोटा सा देश है ताइवान और चीन से लगा हुआ है, वहाँ तो कोई घटना नहीं हुई,
जी।
लेकिन हमारे यहाँ हमारे यहाँ इस तरह की घटनाएँ हुई। तो हम पहला देश है कि जब हमारे यहाँ बीमारी बढ़ रही है तब हम जो है lockdown में ढील लेकर के उसको lockdown खोलने की प्रक्रिया अपना रहे हैं। तो ये सरकार क्या करने जा रही है, ये सरकार की रीति नीति को नहीं समझा जा सकता।
बिल्कुल।
दूसरी बात यह है कि आपदा अधिनियम के तहत आपने कहा कि आपने इसका इस्तेमाल किया है, तो जब आपदा अधिनियम का आपने इस्तेमाल किया है तो ये सारी जिम्मेदारियां केंद्र सरकार की है।
जी।
बिल्कुल, उस पर भी, उस पर भी आएँगे अमलेंदु जी, अमलेंदु जिस पे भी आएंगे। हमारा जो अगला सवाल उसी पे है आपसे, और मैं जरा उस पे कुछ समीक्षात्मक कुछ बातें रख दूं, फिर मैं उस उसी पे आ रहा हूं। जो आपदा अधिनियम जो है, आपदा कानून जो है, उस पे हम बात करेंगे। लेकिन lockdown की समीक्षा के लिए गृह मंत्रालय की ओर से ग्यारह पैनल बनाए गए थे। जो टीम इलेवन जो आप कह रहे थे ना अभी, वही ग्यारह पैनल बनाए गए थे, जिसका काम था कि lockdown को लेकर रिपोर्ट तैयार करना, lockdown के दौरान आने वाली परेशानियों से सरकार को अवगत कराना भी इस पैनल का काम था। उधर प्रधानमंत्री कार्यालय भी पिछले चौसठ छियासठ दिनों से, छियासठ दिन होने को चले, छियासठ दिनों के lockdown की पूर्ण समीक्षा करने में इन दिनों व्यस्त है, ऐसा ऐसी खबर आ रही है। पीएमओ के सामने चुनौती ये भी है कि वो एक ऐसी रिपोर्ट सौंपे जिसके आधार पर आगे की रणनीति तय करने में मदद मिले। आपको याद होगा अमलेंदु जी कि पहले lockdown की घोषणा के समय बताया गया था कि चूंकि ये एक राष्ट्र राष्ट्रीय आपदा है, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन कानून के तहत सारे फैसले इसीलिए केंद्र ले रहा है। ये जो आप अभी जो आपदा की बात कर रहे हैं, मैं उसी बात को आगे बढ़ा रहा हूं कि राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन कानून के तहत सरकार जो है वो फैसले ले रही है। हालांकि राज्य सरकारों ने केंद्र और मोदी जी के फैसले को कोई चुनौती भी नहीं दी और न ही इस दौरान किसी ने केंद्र सरकार के खिलाफ आवाज उठाई। लेकिन जैसे जैसे अमलेंदु जी lockdown की मियाद बढ़ती गई और उसी अनुपात में मरीजों की संख्या में भी इजाफा होता गया तो केंद्र ने गेंद को राज्य सरकारों के पाले में डालना शुरू कर दिया। और अब तो ऐसा लग रहा है अमलेंदु जी कि पहले अपनी विफलता का सारा ठीकरा मोदी जी और उनकी सरकार राज्यों पर फोड़ना चाहती है। तो क्या कहेंगे अमलेंदु जी कि ये टोटल जो राज्य आपदा, जो केंद्रीय जो मतलब जो आपदा प्रबंधन का नाम लेकर के जो काम चल रहा था, और अब वो सारी की सारी बातें जो है राज्यों के पाले में आप डाल रहे हैं, मुख्यमंत्रियों से बात कर रहे हैं। पहले आपने किसी भी मुख्यमंत्री से बात नहीं की, सिर्फ चार घंटे के आह्वान में आपने lockdown चालू कर दिया, जैसे नोटबंदी आपने लागू की थी उसी तरह lockdown आपने चालू कर दिया। तो ये तमाम जो चीजें हैं, इस पर आपका क्या कहना है?
इस आपदा को आपने लागू करते समय अपनी कैबिनेट में भी विचार नहीं किया। मैंने तो अभी तक कोई नहीं प्रेस नोट नहीं देखा जिसमें यह मालूम पड़ा हो कि प्रधानमंत्री ने अपनी कैबिनेट से विचार विमर्श किया इसको लागू करते समय। तो जब आप कैबिनेट से भी आप बात नहीं कर रहे हैं, राज्यों के आप मुख्यमंत्रियों से बात नहीं कर रहे हैं, आप स्वास्थ्य विशेषज्ञों से बात नहीं कर रहे हैं, जब किसी से बात नहीं कर रहे हैं, हर मर्ज की दवा अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं तो सारी विफलताओं का ज़िम्मेदारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेनी होगी, किसी और के ऊपर इसकी ज़िम्मेदारी नहीं डाल सकते। और ये जो साठ पैंसठ दिन का lockdown है, बुरी तरीके से फेल हुआ है, हर मोर्चे पर यह सरकार फेल हुई है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खासतौर से बुरी तरीके से फेल हुए हैं। सत्तर सालों में ऐसे पहले प्रधानमंत्री हैं जो हर मोर्चे पर फेल हुए हैं और इस lockdown ने जो है उनकी असलियत खोल के जो है वो जनता के सामने रख दी है कि ये प्रधानमंत्री जो है बिल्कुल अक्षम साबित हुए हैं। मतलब प्रधानमंत्री को जिस तरीके से एक्ट एक्ट करना चाहिए था उस तरीके से प्रधानमंत्री एक्ट करते हुए कहीं दिखाई नहीं पड़े। आप देखिए कि प्रधानमंत्री के मूड का पता देश को नहीं है, लेकिन राष्ट्रपति ट्रंप जो है उन्हें मालूम है कि प्रधानमंत्री का मूड खराब है। यानी देश को नहीं मालूम है कि प्रधानमंत्री का मूड खराब है, मगर उनके दोस्त जो हैं ट्रंप महोदय, उनको पता है कि जो है हमारे प्रधानमंत्री का मूड खराब है। तो यानी आपका मूड आपका मूड जो है वो खराब हो या अच्छा हो, इससे देश को कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि आपका मूड से देश नहीं चलेगा। देश चलेगा इस देश के संविधान से, देश चलेगा भी इसके तौर तरीकों से, आपके मूड से नहीं चलेगा। देश ने आपको बागडोर इसलिए नहीं सौंपी थी कि आप अपने मूड से देश को चलाएँगे। तो आप जो अपने मूड से देश चला रहे हैं, ये तरीका चलने वाला नहीं है। सवाल उठेंगे इस पर, मुझे लगता है कि विपक्ष को इस पर सवाल उठाने चाहिए कि प्रधानमंत्री जी आपके मूड से देश नहीं चलेगा, और आप अगर अपने मूड से देश चलाएँगे तो ये देश जो है निश्चित तौर पर गड्ढे में जाएगा, आप इसको ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी। और अगर आप इसकी ज़िम्मेदारी नहीं लेते हैं तो फिर एक कलेक्टिव, एक सामूहिक जो ज़िम्मेदारी होनी चाहिए सरकार की, वो वो पूरे इन साठ पैंसठ दिनों में कतई दिखाई नहीं पड़ी है। और आज गृह मंत्री जो सक्रिय हुए हैं, आपको याद होगा कि 40 दिन तक जो है ये lockdown लागू रहा, उन 40 दिनों में गृह मंत्री कहीं दिखाई नहीं पड़े। आज तक गृह मंत्री की जो है कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई है।
बिल्कुल।
तो जब जब गृह मंत्री भी मोर्चे पर मौजूद नहीं है और प्रधानमंत्री जो है वो आए चार पाँच बार टेलीविज़न के अपना अपना दिखाने के लिए, ताली थाली बजवाने के लिए। लेकिन आप देखिए कि उनके मित्र ट्रंप जो जिनको उनको मूड का पता है, वो रोज आ रहे हैं मीडिया के सामने।
बिल्कुल।
वो रोज मीडिया से मुखातिब हो रहे हैं, जनता से रोज मुखातिब हो रहे हैं, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री जो हैं वो मीडिया से मुखातिब नहीं हो रहे हैं, ना टीवी पे आ रहे हैं। तो ये जो सारी जो चीजें हैं, ये एक कमजोर सरकार की और असुरक्षित हाथों, देश जो है असुरक्षित हाथों में होने की निशानी को प्रमाणित करते हैं। मुझे लगता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को अब जिम्मेदारी अपनी स्वीकार कर लेनी चाहिए और विपक्ष को भी जो है अपनी विपक्ष की भूमिका जो है वो निभाने के लिए तैयार रहना चाहिए। विपक्ष को जो है वो एनजीओ की भूमिका से निकल के बाहर आना चाहिए और इस सरकार पर सवाल करने की जो उसकी मूल जिम्मेदारी है उसको निभाना चाहिए, वरना देश ना इस सरकार को माफ करेगा और ना विपक्ष को माफ करेगा।
जी बिल्कुल सही कर रहे हैं, लेकिन जब lockdown की हम बात कर रहे हैं तो अब चाहे lockdown बढ़े या खत्म हो, एक बात तो अमलेंदु जी साफ नजर आ रही है कि इस lockdown ने जनता को काफी डाउन कर दिया है। गरीबों और प्रवासी मजदूरों की बात तो हम लगातार कर ही रहे हैं अमलेंदु जी, लेकिन आज जो देश की विकास दर यानी जीडीपी के आंकड़े जारी हुए हैं, उन आंकड़ों को अगर आप देखें और जो आंकड़ा जो है वो वो अगर हम देख रहे हैं तो उस आधार पे कह सकते हैं कि देश काफ़ी पीछे जा चुका है। जनवरी और मार्च की तिमाही में, जबकि देश मार्च के आखिर में, आपको याद होगा कि 25 मार्च से lockdown लागू हुआ था, आ, और हम जनवरी से मार्च का जो जीडीपी आंकड़ा जो भी आया है उस आधार पर देखें तो जीडीपी गिर करके तीन दशमलव एक फीसदी पर आ गई है देश की जीडीपी। आंकड़ों के अनुसार बीते वर्ष यानी 2019 और 20 में जीडीपी की वृद्धि दर जो है घट करके 11 साल के निचले स्तर यानी 4.2 फीसदी पर पहुंच गई है। अब जब अप्रैल और जून की तिमाही का आंकड़ा सामने आएगा अमलेंदु जी, तो क्या हाल जीडीपी का रहने वाला है, इसका अंदाज़ा हम लोग अभी से ही लगा सकते हैं। कुल मिलाकर के modi sarkar अपने दूसरे कार्यकाल की पहली सालगिरह तो धूमधाम से मनाने जा रही है, ये साफ दिख रहा है, लेकिन देश की जनता modi sarkar की नीतियों और फैसलों से कितना प्रभावित हुई है, इसकी समीक्षा भी मोदी जी और उनकी सरकार को करनी चाहिए। तो अमलेंदु जी, आज, आज के लिए आपने मतलब चर्चा के लिए आपने वक्त निकाला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों, आपने भी बहुत ध्यान से सुना हमें, इसके लिए आप लोगों को भी बहुत बहुत धन्यवाद। और देखते रहिए DB LIVE। नमस्कार।